अगर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर एक पेरेंट्स हैं जिसके बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको इस वीडियो को स्किप नहीं करना है। आज हम युवाओं की हक की बात करेंगे, युवाओं के संघर्ष के बारे में बात करेंगे। आज आपको अपने बच्चे के लिए स्टैंड लेना होगा, क्योंकि आपने अपनी कमाई, अपने खून पसीने की कमाई से अपने बच्चे को पढ़ाया है। उस बच्चे ने बहुत मेहनत किया है, अपने सिलेक्शन के लिए दिन रात पढ़ाई की है, दिन को दिन नहीं देखा, रात को रात नहीं देखी, लगातार पढ़ाई की है। लेकिन फिर भी आज रिजल्ट क्या हो रहा है? क्यों लोगों की जॉब नहीं लग पा रही, क्यों इतनी बेरोजगारी है? इन्हीं सब मुद्दों पे आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि कोई भी न्यूज़ चैनल इन सब मुद्दों पे बात नहीं करना चाहता, कोई भी पॉलिटिशियन इन सब मुद्दों पे डिस्कस नहीं करता, क्योंकि न्यूज़ चैनल को अपनी टीआरपी से मतलब है, पॉलिटिशियन को अपने वोट बैंक से मतलब है। कि कोई भी देश के बारे में नहीं सोच रहा है, देश के बेरोजगारों के बारे में नहीं सोच रहा है। ये बेरोजगारी कितना बड़ा धप्पा होता है, कितना दुख देता है ये शब्द बेरोजगारी, क्योंकि उसके अंदर वो सारी एबिलिटी है, उसको सारी एबिलिटी है कि जॉब कर सके, बस उसको क्या मौके नहीं मिल पा रहे हैं। ये आप इमेज को देखिए, कैसी इमेज, क्या आपको लगता है इन बच्चों को शौक है ऐसे रोड पे आने का? ये हमारी आपकी तरह मिडिल क्लास फैमिली के बच्चे हैं। हमारे यहाँ सपना देखा जाता है, बच्चा जैसे ही पढ़ाई शुरू करता है, माँ बाप, बच्चे ने खुद, उसके आस पड़ोस के लोग सपना देखते हैं कि हम गवर्नमेंट जॉब करेंगे, अपने माँ बाप का नाम रोशन करेंगे। लेकिन आज गवर्नमेंट क्या कर रही है, वैकेंसी नहीं निकल रही। अगर वैकेंसी निकल आती है तो उसका रिजल्ट नहीं घोषित होता, एग्जाम नहीं करा पाती, बाई चांस एग्जाम करा लेती है, रिजल्ट घोषित करती तो उसकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाती। अभी आपने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का हाल देखा था, कितनी मुश्किल से उसमें ज्वाइनिंग हो पाई, कितने टाइम से चली रही, उन बच्चों के मन में क्या बीत रही होगी। अब अभी आप देख लीजिए 2017 बैच का जो बच्चे बी एड बी टी सी किए होंगे, अभी तक एक भी वैकेंसी नहीं आई। वो बच्चे कब से तैयारी करके इस उम्मीद में बैठे हैं कि एक तो वैकेंसी आए। ऐसे आपका ssc में, railway में, बैंक का, सब जगह यही हाल है। आज हमें क्या करना है, अपने हक की लड़ाई खुद लड़नी होगी, संघर्ष करना होगा, क्योंकि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, भर्ती निकल रही तो उसका इम्तिहान नहीं करा पा रही है, परीक्षा हो रही है तो उसका रिजल्ट नहीं दे पा रही है, और परिणाम निकल आता है तो ज्वाइनिंग का नाम नहीं हो रहा है। फिर यू यूथ का सम्मान क्यों नहीं है? क्योंकि हमारी सोसाइटी किसी की मेहनत नहीं देखती कि आपने कितनी मेहनत की है, आपने कितनी रातें जाग जाग के अपने सिलेबस को तैयार किया है। हमारी सोसाइटी क्या देखती है, रिजल्ट। रिजल्ट देखती कि आपकी जॉब लगी कि नहीं लगी है। सोचिए उस बच्चे के मन में कितना दर्द होता है।
ऑफलाइन कोचिंग टाइम बहुत सारे बच्चों के आते हैं, मैसेज आते हैं, वैसे बच्चे मिलते हैं, कहते हैं मैम अब तो घर से भी फीस मिलना बंद हो रही है, क्योंकि पेरेंट्स भी कहने लगते हैं कि कितने साल तैयारी करनी है। अब बताइए उस बच्चे की क्या गलती है। जैसे आप टीचर भर्ती से देख लीजिए, जो 2017 का बच्चा बीएड बीटीसी कर चुका था, उसने टेट भी क्वालिफाइड होगा, ctet भी क्वालिफाइड है, वो तब से supertet की तैयारी कर रहा है, लेकिन अभी तक supertet की भर्ती नहीं आई। तो बच्चे कहते हैं मैम कब तक आएंगे, घर वाले भी कहने लगते हैं कि कब आएगी वैकेंसी, सब परेशान है, लेकिन गवर्नमेंट को इन सब चीज़ों से कोई मतलब ही नहीं है। इसके लिए अब हमें क्या करना है, हमें खुद अपने आंदोलन को, अपने संघर्ष को करना होगा, क्योंकि हमें अपने माँ बाप का सपना पूरा करना है। हर हाल में हमें जॉब लेनी है, इसके लिए हमें गवर्नमेंट को विवश करना होगा कि आप हमें रोजगार दीजिए। हमारे साथ जो बेरोजगारी का ठप्पा लगा है हमें इसे हटाना है, गवर्नमेंट जॉब करनी है। इसके लिए एक डिजिटल स्ट्राइक चला जा रही है। यह डिजिटल स्ट्राइक में आपको क्या करना है, 25 फरवरी को, कब, 25 फरवरी को 11 बजे से आपको एक ट्वीट करना है, modi rojgar do, हैशटैग शिक्षक भर्ती भी लिखना है, क्योंकि मेरे प्लेटफॉर्म से जो बच्चे जुड़े वो टीचिंग एग्जाम से जुड़े। अभी टीचिंग एग्जाम में बहुत कम चैनल आए हैं। इसके साथ ही मैं बहुत सारे यूट्यूबर से रिक्वेस्ट करूंगी जो भी टीचिंग एग्जाम से जुड़े हों वो सारे भी इसमें शामिल हो, क्योंकि अभी तक इसमें सिर्फ ssc, railway, बैंकिंग के यूट्यूबर, एजुकेटर शामिल हुए। अभी टीचिंग एग्जाम के प्रॉपर वे पे नहीं आ रहे। सबको एक साथ आना है, क्योंकि ये स्टूडेंट अलग-अलग नहीं होता कि ssc का स्टूडेंट अलग है, railway का स्टूडेंट अलग है, सारे स्टूडेंट हैं। हमें हर हाल में हर क्षेत्र में वैकेंसी लानी। ऐसा नहीं कि हमें सिर्फ ssc की बात करनी, SSC, bank, railway, teaching exam, TET, super TET, KVS, जहाँ भी वैकेंसी आती है, जहाँ बच्चा तैयारी करता है, हर जगह निष्पक्ष तरीके से एक कैलेंडर जारी किया जाए, उसमें पता हो कब कौन सी वैकेंसी आने वाली है, इसका एग्जाम कब होगा, इसका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, उसकी ज्वाइनिंग कब हो, सब एक सिस्टमेटिक वे पे। क्यों आसानी से गवर्नमेंट कर सकती है, क्योंकि जब गवर्नमेंट को अपना इलेक्शन करवाने होते हैं तो इलेक्शन की प्रोसेस कितनी आसानी से हो पाती है, उसके लिए गवर्नमेंट सारे सरकारी कर्मचारी लगा लेती है, सारी प्रोसेस बहुत ही स्मूथली हो जाती है। इलेक्शन होता नहीं, उसके तुरंत बाद क्या होती है, काउंटिंग हो जाती है, तुरंत वो अपना पद समारोह कर लेते हैं, शपथ कर लेते हैं। यही प्रोसेस हम ज्वाइनिंग में क्यों नहीं ले पाते?
कि एक टाइम दे दीजिए, उतने टाइम में आप एग्ज़ाम कराइए। एग्ज़ाम कराने के बाद तुरंत उसका रिजल्ट लाइए, रिजल्ट लाते ही ज्वाइनिंग करवा दीजिए। सारी चीज़ें निष्पक्ष तरीके से कराई जा सकती हैं। इसके लिए अब हमको क्या करना है, ट्विटर अकाउंट पे जाके modi rojgar do हैशटैग शिक्षक भर्ती, इसको जाके ट्वीट करना है, बार बार रीट्वीट करना है ताकि ये ट्रेंडिंग में आ सके। वो बेरोजगारी जैसे मुद्दे पर न्यूज़ चैनल भी विवश हो जाए बात करने के लिए। गवर्नमेंट को भी इस बारे में सोचना होगा। इसके लिए आप सब लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और ये जो हैशटैग है modi rojgar do हैशटैग, इसमें आप टीचिंग एग्जाम के बच्चे हैशटैग शिक्षक भर्ती को भी करिए ताकि शिक्षक भर्ती में भी लोगों की नज़र जाए। आपको अपने लिए खुद मेहनत करनी होगी। जैसे आप देख रहे हो हमारी गवर्नमेंट कहती है कि इंडिया डिजिटल हो रहा है, डिजिटल इंडिया के लिए कितना पैसा बर्बाद किया जा रहा है, लेकिन क्या आप सही मायने में डिजिटल हो रहे हैं? अभी आपने देखा होगा जूनियर supertet की जो वैकेंसी आनी थी उसका नोटिफिकेशन नहीं जारी हो पाया। क्यों? कह रहे थे हमारे सॉफ्टवेयर में अभी कुछ दिक्कत है इसलिए हमने नोटिफिकेशन नहीं जारी कर पा रहे। सोचिए एक छोटा सा नोटिफिकेशन जारी करने की बात हो रही तो जारी नहीं हो पा रहे, और एक तरफ आप बात कर रहे हैं कि हम डिजिटल हो रहे, किस बात का डिजिटल? अभी आपने railway का एग्जाम देखोगे, एनटीपीसी का, बच्चे को एनटीपीसी के एग्जाम कराने के लिए स्ट्राइक करनी पड़ी थी, तब एग्जाम डेट आई थी। सोचिए क्या हालत हो रही, क्या डेवलपमेंट हो रहा है हमारे देश का। हमारे बड़े महान महान नेताओं ने अपना जीवन, अपना सर्वस्व निछावर कर दिया भारत माता के लिए। क्या उन्होंने यही सपना देखा था? ऐसे भारत का सपना देखा जहाँ एक मूलभूत जरूरत होती है रोजगार देना, उस रोजगार के लिए आंदोलन करना पड़ेगा, हमें स्ट्राइक करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारी एक मूलभूत आवश्यकता के लिए, एग्जाम कराने के लिए, वैकेंसी निकालने के लिए हमें आंदोलन की जरूरत है। हम सबको एकजुट होना है और ये हमारा जो आंदोलन है, हमें हंगामा खड़ा करना उद्देश्य नहीं है, उद्देश्य है कि सूरत बदलनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ आज आके खड़े हो गए, हमें हर हाल में निष्पक्ष तरीके से वैकेंसी हो, उसका एग्जाम टाइम पे हो, रिजल्ट टाइम पे निकाला जाए, ज्वाइनिंग हो अच्छे तरीके से। ऐसा नहीं है जैसे उनहत्तर हजार का भर्ती होती है, रिजल्ट आता है, फिर पता चलता है मामला कोर्ट में चला जा रहा है। उस बच्चे पे क्या बीतती है अंदाजा लगा सकते हैं, उसकी फैमिली पे क्या बीतती है। उन्होंने सपना देखा होता है कि मेरा बेटा, मेरी बेटी की जॉब लग जाएगी। बच्चों ने सपना देखा होता है कि इसमें हम अपना एक पद तो निश्चित कर लेंगे, उसके लिए वो जी तोड़ मेहनत भी करते हैं। लेकिन फिर क्या होता है, गवर्नमेंट की वजह से कभी कोर्ट में चली जा रही है, कभी रिजल्ट नहीं आ रहा है, कभी उसके आंसर की गलत आ रही है, कभी पेपर रद्द हो जा रहा है। तो ये सारी चीज़ों को हम एक निष्पक्ष तरीके से क्यों नहीं करा पा रहे? इसलिए आपको इस ट्वीट को बहुत ज़्यादा ट्वीट करना है, अपने सारे फ्रेंड के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, अपने सारे फैमिली मेम्बर के साथ वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बताते हैं वो अपने पेरेंट्स से शेयर ही नहीं कर पा रहे कि दिक्कत क्या हो रही है। आज आपके पास मौका है अपने पेरेंट्स को बता सकने का कि मेहनत आप भी कम नहीं कर रहे, लेकिन क्यों सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। क्योंकि कई बार हम पेरेंट्स भी नहीं समझ पा रहे, उन्हें लगता है हमारा बच्चा पढ़ नहीं रहा है। बच्चे कई बार पढ़ रहे होते हैं, लेकिन क्या करें अगर वैकेंसी नहीं आ रही है। अभी आप ssc सीजीएल का देखिए, वैकेंसी कितनी कम हो गई है। 2013 में 16,000 कुछ वैकेंसी थी और उसके बाद 2014 में आपकी 15,000 कुछ वैकेंसी हुई, 2015 में आके 8,000 कुछ वैकेंसी। अभी आप 2019 का देखिए 8,000 कुछ वैकेंसी बची। सोचिए, एक 2013 में वैकेंसी थी 16,000, आज आपकी वैकेंसी कितनी कम हो गई। हमें क्या करना है, वैकेंसी बढ़ानी है ताकि सबको रोजगार दे सके। लेकिन इधर उल्टा क्या हो रहा है, वैकेंसी को बहुत कम कर रहे हैं, उसके साथ ही उस वैकेंसी को क्लियर नहीं कर रहे हैं। इस सब के लिए आपको क्या करना है, 25 फरवरी को 11 बजे ट्विटर पे जाके आप सबको उस ट्वीट को ट्वीट करना है, बार बार रीट्वीट करना है ताकि वो क्या आ सके, आपका ट्रेंडिंग में आ सके। इसके लिए आपको इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए अपनी फैमिली को, अपने फ्रेंड को, सोशल मीडिया हैंडल में जहाँ भी आप शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सअप, फेसबुक, मैसेंजर, जहाँ भी कर सकते हैं, ताकि सब एक साथ मिलके आए, इस आंदोलन को सफल बनाना है और हर हाल में हमें वैकेंसी निकलवानी है और बहुत ही सही तरीके से कम टाइम में उसका एग्जाम हो, रिजल्ट आए और उसकी ज्वाइनिंग हो। इस सब के लिए आप सब लोग जो ट्विटर अकाउंट नहीं चलाते, जाके ट्विटर अकाउंट डाउनलोड कीजिए और जाके इस ट्वीट को बार बार रिट्वीट कीजिए। ओके फ्रेंड्स, अब हर हाल में आपको रुकना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि लोग आपकी समस्या को भी समझ पाएँ कि समस्या क्या है। टीचिंग एग्जाम में तो और भी हालत बुरी है, क्योंकि ssc वगैरह का तो एक बहुत बड़ा तबका बच्चे, बहुत बच्चे फॉर्म भरते हैं, तो उसमें तो फिर भी बहुत सारे एजुकेटर भी आए। टीचिंग एग्जाम में बहुत कम बच्चे होते हैं तो बहुत सारे एजुकेटर ही नहीं आए। अब जैसे केवीएस भर्ती, केवीएस वैसे पहले कोविड के कारण नहीं है, अभी तक केवीएस में भर्ती नहीं आई, उस पर कोई बात ही नहीं करता है। supertet के लिए 2017, 2018 बैच कब से वेट कर रहा है, supertet के लिए नहीं आई वैकेंसी। यूपी टेट, यूपी टेट के एग्जाम के लिए अभी तक घोषित नहीं कर पाए कि यूपी टेट एग्जाम कब कराएंगे, यूपी टेट के लिए डिसाइड नहीं कर पा रहे। और बात करते इंडिया डिजिटल हो रहा है, ऐसा कैसा डिजिटल इंडिया है भाई कि हम छोटे छोटे बेसिक काम नहीं कर पा रहे हैं।
इधर आपका प्राइमरी के लिए टेट की वैकेंसी नहीं, जूनियर supertet का जो नोटिफिकेशन नहीं जारी कर पा रहे, इन सब चीज़ों पे बात होनी चाहिए, क्योंकि अब हमें बदलना होगा। बहुत ज़्यादा अन्याय सहना भी गलत होता है। हमें अपनी बात को मनवाना है, इसलिए आप 11 बजे सब लोग ट्वीट कीजिए, अपने सारे फैमिली मेम्बर को वीडियो शेयर कीजिए और सबको बताइए क्या समस्याएं क्या हो रही, उन सब के बारे में अपनी समस्याओं को बताइए। ओके फ्रेंड, सब तक ये वीडियो को शेयर करते रहिए।